नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Neeraj Tiwari और मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ दोस्तों आज दो पार्ट का सारांश। पहला है दोस्तों Kavita ke bahane, दूसरा है baat sidhi thi par। तो दोस्तों Kavita ke bahane का मैं आप लोगों को सारांश बताने जा रहा हूँ। यह कविता एक यात्रा है जो चिड़िया फूल से लेकर बच्चे तक की है। एक ओर प्रकृति है, दूसरी ओर भविष्य की ओर कदम बढ़ाता बच्चा। कवि कहता है कि चिड़िया की उड़ान की सीमा है, फूल के खिलने के साथ उसकी परिणति निश्चित है, लेकिन बच्चे के सपने असीम हैं। बच्चों के खेल में किसी प्रकार की सीमा का कोई स्थान नहीं होता। कविता भी बच-, कविता भी शब्दों का खेल है और शब्दों के इस खेल में जा जड़, चेतन, अतीत, वर्तमान और भविष्य सभी उपकरण मात्र है। इसलिए जहाँ कहीं रचनात्मक ऊर्जा होगी वही सीमाओं के बंधन खुद ब खुद टूट जाते हैं। वह सीमा चाहे घर की हो, भाषा की ही, भाषा की हो या समय की ही क्यों ना हो। तो दूसरे कविता baat sidhi thi par उसका सारांश बताने जा रहा हूँ। कवि का मानना है कि बात और भाषा स्वाभाविक रूप, स्वाभाविक रूप से जुड़े होते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के मुँह में सीधी बात भी टेढ़ी ही हो जा, टेढ़ी हो जाती है। मनुष्य अपनी भाषा को टेढ़ी तब बना देता है जब वह आडंबरपूर्ण तथा चमत्कार, चमत्कारपूर्ण शब्दों के माध्यम से कथ्य को प्रस्तुत करने का प्रयास करता है। अंततः शब्दों के चक्कर में पड़कर वे अपना अर्थ खो बैठते हैं। अंततः अपनी बात सहज एवं व्यवहारिक भाषा में कहना चाहिए ताकि आम लोग कथ्य को भली भांति समझ सके। धन्यवाद दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।